राधे राधे, जय श्री कृष्णा मित्रों, आपका हमारे Naam ka Gyan by Anjali Pandey channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए। यदि मेरी दी गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में जाकर राधे राधे लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। बारह राशियाँ, आज मैं बताऊंगी बारह राशियों के बारे में। आखिर इन बारह राशियों की उत्पत्ति कैसे हुई, बारह राशियों का निर्माण कैसे हुआ और राशि हुई भी तो सिर्फ बारह राशि ही क्यों हुई। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ बताना चाहती हूँ कि मेरे मन में क्यों ख्याल आया कि मैं इन बारह राशियों के बारे में आप लोगों से बातें करूँ, आप लोगों को इसकी जानकारी दूँ। दोस्तों, मैं वृंदावन से हूँ, मैं वृंदावन की रहने वाली हूँ और मेरे पड़ोस में एक हमारी भाभी जी हैं जिनका नाम है सीमा। तो उन्होंने आज मुझसे कहा कि आज मॉर्निंग की बात थी, उन्होंने मुझसे कहा कि अंजलि एक बात बताओ, मेरे मन में कभी-कभी ख्याल आता है कि आखिर बारह राशि ही क्यों है। तो मैंने उनसे कहा कि भाभी है इसके पीछे वजह है, इस वजह से बारह ही राशियां हैं। उनने ये उनने मतलब बड़ा ही सुंदर सा प्रश्न किया मेरे से कि आखिर राशि हुई भी तो बारह ही क्यों हुई, एग्जैक्ट बारह राशि ही क्यों होनी थी, बारह के बजाय ग्यारह भी हो सकती थी, सोलह हो सकती थी, नौ राशि हो सकती थी, घट सकती थी, बढ़ सकती थी। और उनका जो मतलब ख्याल था, जो उनका सवाल था, वो अपनी जगह पे बिल्कुल सही था कि उनके मन में थे इस तरह के सवाल थे, वो जानना चाहती थी, वो काफ़ी मतलब एक्साइटेड थी इस चीज़ को जानने के लिए कि आखिर बारह राशि ही क्यों बनी। और इतनी बड़ी दुनिया है, इतना बड़ा ब्रह्मांड है जहाँ पे करोड़ों की जनता रह रही है और इतने लोग हैं और सिर्फ बारह राशि में ही सबकी राशियाँ हैं। और फिर भी देखो, आपने भी कभी देखा होगा कि ज़रूरी नहीं जैसे कि मेरा नाम अंजलि है तो अंजलि नाम की सभी लड़कियों का स्वभाव मेरे जैसा ही होगा, एक दूसरे से मैच करता होगा। तो इसके पीछे भी वजह होती है। एक ही घर में एक ही राशि के चार लोग रह रहे हैं पर चारों के स्वभाव में परिवर्तन है। कोई किसी दिमाग का है, कोई किसी तरीके का है, किसी का रहन सहन कैसा है, किसी का रहन सहन कैसा है, किसी की बात करने का लहजा किस तरह का है। तो बहुत से ऐसे सवाल लोगों के मन में आते हैं और बहुत लोग ऐसे भी होंगे मित्रों कि जो लोग इस चीज़ को, राशि को या राशिफल इन सब को मानते ही नहीं हैं, उनकी नज़र में यह सारी बातें बकवास होती हैं।
मैं नहीं जानती, कोई एक भैया जी थे, उन्होंने मेरे वीडियो पे कमेंट किया था कि बकवास, तो उन भैया जी की भी मैं आभारी हूँ, उनको मेरा प्रणाम है। अगर वो मेरी वीडियो को सुन रहे हों, मुझे सुन रहे हैं, मेरी वीडियो को देख रहे हैं, तो भाई साहब मतलब आपको भी कोटि कोटि नमन कि आपके इस तरीके के से जो आपका कहना था कि बकवास, तो आपके लिए मेरी बातें बकवास होंगी, आपके लिए मेरी बातें बकवास होंगी, बट जो लोग मुझे सुन रहे हैं, जो मुझे समझते हैं, जिनके सवालों का मैं बिल्कुल सटीक, बहुत ही कम समय में सटीक सा जवाब दिया जा रहा है, वो घटना उनके साथ हो रही है, जो मैं बता रही हूँ, जो जानकारी दे रही हूँ, वो कहीं ना कहीं वो चीज़ें उनके अंदर हैं, उनमें प्रवेश हो रही हैं, उनमें प्रवेश हो रही हैं। तो आपके कहने से खैर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। कुछ भाई ऐसे भी होने चाहिए जो अपनी बहनों को कहें, भाइयों का तो काम ही यही होता है, बहनें तो वैसे भी सिर्फ बकवास करती हैं। तो चलिए अब इन बातों को हटाते हैं, आगे हम आपको बताते हैं राशियों के बारे में। आखिर क्यों होती हैं सिर्फ बारह राशियाँ और क्यों नहीं? बहुतों से लोग होंगे, उनके मन में ख्याल आता होगा कि सिर्फ और सिर्फ बारह राशि ही क्यों होती है, इसका क्या कारण है। चलो अब मैं आपको आगे बताती हूँ। अब हम बात करेंगे सिर्फ बारह राशियों के अंतर्गत ज्योतिषी शास्त्र में क्यों होती हैं सिर्फ बारह राशियाँ। ज्योतिषी में बारह राशियों का वर्णन मिलता है। आप में से बहुत से लोग को सुबह उठते ही अपना राशिफल देखने या पढ़ने की आदत होगी। ऐसा भला क्यों ना हो, राशिफल जानने की जिज्ञासा किसे नहीं होती। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर क्यों ज्योतिष में सिर्फ बारह राशियां ही होती हैं? क्यों मात्र बारह राशियों के बारे में बताया गया है? अगर इससे पहले कभी आपके मन में यह सवाल नहीं आया तो कोई बात नहीं, आज मैं आपको इस सवाल का बड़ा ही दिलचस्प जवाब बताने जा रही हूँ। हमारे एक्सपर्ट ज्योतिषी आचार्यों के अंतर्गत का कहना है कि ज्योतिषी में बारह राशि होने के पीछे का वैज्ञानिक कारण है, जिसके अनुसार आकाश को बारह भागों में विभाजित किया गया था और उन्हीं बारह भागों में से बारह राशियों का निर्माण हुआ।
तो चलिए इसे पूरे विषय को मैं ज़रा विस्तार एवं बारीकी से मैं आपको समझाती हूँ। वैज्ञानिक वैज्ञानिक तथ्य के अनुसार आकाश को ग्लोब पर बारह भागों में बांटा गया था। यह बारह भाग तीन सौ साठ डिग्री के अंतराल में किए गए थे, यानी कि एक भाग तीस डिग्री को समेटे हुए था, लेकिन जिसका मतलब है बारह भागों की तीन सौ साठ डिग्री। एक इन्हीं बारह भागों से ज्योतिषी शास्त्र में बारह राशियां उत्पन्न हुई। इन बारह राशियों के नाम भी रखे गए जो कुछ इस प्रकार थे, कुछ जो इस कुछ प्रकार है जो कुछ इस प्रकार हैं। प्रथम राशि मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। दरअसल राशियों के नाम उस आधार पर रखे गए थे कि आकाश के जो बारह भाग हुए उन बारह भागों में बारह तारों ने अपना स्थान ले लिया था। आकाश के बारह हिस्सों के मौजूद ए तारे धार्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण माने जाते हैं। इसी कारण से इन्हीं तारों के नाम पर बारह राशियों का नाम पड़ा। हर तारा किसी न किसी ग्रह के अंतर्गत आता है, इसीलिए हर राशि का एक स्वामी ग्रह भी है। जैसे सिंह राशि के स्वामी ग्रह सूर्यदेव हैं, कर्क राशि के स्वामी ग्रह चंद्रदेव हैं, धनु राशि और मीन राशि के स्वामी देव गुरु बृहस्पति आदि हैं। सभी इसी तरह सभी राशियों के स्वामी ग्रह हैं, सभी राशियों की स्वामी ग्रह होते हैं जो उनका मंगल करने में सहायक बनते हैं। बता दें आपको कि राशियों का उत्पन्न होने का तरीका और नाम वैज्ञानिक आधार रखता है, लेकिन इन राशियों से जुड़ी बातें पूर्णतः ज्योतिषी शास्त्र पर ही आधारित है, जिसकी बहुत मान्यता है। तो ऐसे हुए ज्योतिषी ऐसे हुए ज्योतिष में मात्र बारह राशियों की उत्पत्ति। अगर मेरी दी गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो फेसबुक और लोगों में शेयर ज़रूर करें और इसी तरह और जानकारी जानने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। आप लोगों के एक लाइक एक एक लाइक और कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलती है और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। मैं आप सभी लोगों की आभारी हूँ कि जो आप लोग अपना मूल्यवान समय मुझे देते हैं और वो समय देकर मुझे सुनते हैं और मेरी वीडियो को देखते हैं। इसके लिए आप सभी लोगों को कोटि कोटि मेरा प्रणाम है। और जैसे कि सावन आने वाला है, इसलिए कुछ देर के लिए मेरे साथ सब लोग मिलकर बोलो, अखिल ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगी राज परब्रह्मा श्री सचिदानंद भक्त वत्सल गिरजापति कैलाशपति उमापति महादेव की।